अपने सीखने की प्रक्रिया को आगे ले जाते हुए जो आप लोगों का सेशन ऑन डिमांड का ये सीरीज़ है, इसका ये नेक्स्ट पार्ट है, ठीक है? तो जारी रखेंगे और आगे के प्रोसेस को सीखेंगे। अभी आप लोगों को क्या क्या सीखना बाकी है तो आज के सेशन में जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, पहले तो ये जो आप लोगों का बहुत बड़ा डाउट है, सबसे ज़्यादा आप लोग क्वेश्चंस कर रहे हैं कि आप हेजिंग करते हैं, हमारे ट्रेडर्स जो हैं वो हेजिंग करते हैं, तो आप जो पोजीशंस दिखाते हैं, हमारे ट्रेडर्स जो पोजीशन ट्रेड करते हैं, वही पोजीशन मैं आप लोगों को शो करता हूँ। तो रेगुलर बेसिस पे प्रॉफिट जनरेट होते हैं कि डेली टू डेली जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया जाएगा उसमें कहीं ना कहीं प्रॉफिट आने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। हर हाल में हम लोग प्रॉफिटेबल ट्रेड ही एग्जिट करते हैं एक अच्छे खासे मुनाफे के साथ, है ना। इंट्राडे का दो परसेंट, ढाई परसेंट, तीन परसेंट जैसा भी पैसा मिल जाए सर, एक परसेंट मिल जाए तो वही लेने की कोशिश करते हैं। कभी भी आरओआई हमारा इंट्राडे का डबल नहीं होता है कि एक दिन में डबल कर लें कैपिटल, ऐसा ट्रेड नहीं करते। क्यों? जो लोग इस ग्रीड में हैं, इस लालच में हैं कि इंट्राडे में आपके फंड डबल हो जाएँगे, ऑप्शन बाइंग कर रहे हैं, ठीक है, और प्राइस एक्शन पर आपकी कमांड है नहीं। ऑप्शन बाइंग को मैंने कभी गलत ठहराया नहीं ठहराया। मैं कहता हूं ऑप्शन बाइंग बस तभी करना चाहिए जब आपका प्राइस एक्शन पर कमांड हो, जब आपको बाजार में बैठने से पहले पता हो कि मैं दिन का तीन ट्रेड करूंगा और या तो तीन के तीन सही होंगे या कम से कम दो सही होंगे। इसको कहते हैं प्राइस एक्शन में स्किल होना, ठीक है। अगर आपका माइंडसेट क्लियर नहीं है, आप पूरी तरीके से प्रोबेबिलिटी को ट्रेड कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं लॉस करेंगे, क्लियर है। कैसे बचिएगा? कोई आपके पास कोई भी है, कोई, कोई चारा नहीं है। तो आप पूछेंगे कि हमारे ट्रेडर्स जो प्राइस एक्शन पर नॉलेज नहीं रखते हैं, ऑप्शन बाइंग भी नहीं कर पाते हैं, उसके बावजूद वो कैसे प्रॉफिट करते हैं? उसका एक कारण है, देखिए मैं आपको दिखाऊं, समझिए। बैंक निफ्टी देखिए, ये आई ओपनिंग की तरह देखा कीजिए चीजों को, ठीक है। जो आप लोग गलतियां कर रहे हैं उसको समझ लीजिए। विक्स देखिए एट परसेंट लोअर है ना, और विक्स जब डाउन ट्रेंड में होता है तो बायर को क्या तकलीफ आ रही है समझिए। मार्केट कहां पे ट्रेड कर रहा है? जहां पर कल की क्लोजिंग हुई है वहां से 60 point, six, seventy point, eighty points plus minus trade कर रहा है। अभी 50 पॉइंट के आसपास बैंक निफ्टी प्लस ट्रेड कर रहा है। अच्छा, बैंक निफ्टी कल क्लोज हुआ छियालीस हजार, अभी ट्रेड कर रहा है छियालीस हजार पचास। बैंक निफ्टी के कॉल ऑप्शन में प्रॉफिट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? छियालीस हजार सौ की कॉल में, दो सौ की कॉल में, तीन सौ की कॉल में, चार सौ की कॉल में प्रॉफिट होना चाहिए ना। पचास पॉइंट ऊपर इंडेक्स ट्रेड कर रहा है, होना चाहिए, ठीक है। अच्छा चलिए मैं आपको दिखाऊं, जो लोग कल छियालीस हजार चार सौ का एग्जाम्पल के तौर पर छियालीस हजार चार सौ का कॉल ऑप्शन बाई कर कर गए हो, ठीक है, उनके साथ क्या किया है बाजार ने बताइए। छियालीस चार सौ का कॉल 32% नेगेटिव है, एक सौ इकहत्तर पॉइंट गिर गया। बाजार क्या है, बैंक निफ्टी क्या है, 35 पॉइंट प्लस ही तो है ना, 40 पॉइंट प्लस है, 50 पॉइंट प्लस है, और ये यहां पर एक सौ डेढ़ सौ पॉइंट से ज्यादा माइनस है।
सोचिए, call option buyer call option buying क्यों करता है? प्रॉफिटेबिलिटी के लिए कि बाजार ऊपर जाएगा तो मुनाफा होगा, यही तो सीधा सा सिद्धांत है। कॉल ऑप्शन के जो भी स्क्रिप्ट आपके पास ट्रेडेबल है, छियालीस हज़ार, छियालीस सौ, छियालीस दो सौ, पाँच सौ, आठ सौ, सैंतालीस हज़ार, नीचे I T M by कर लीजिए तो पैंतालीस पाँच सौ, पैंतालीस आठ सौ, कोई भी कॉल ऑप्शन आप बाई कीजिए, उसमें आपके बाइंग करने के बाद index bank Nifty positive trade कर रहा है। इंडेक्स में ट्रेड क्यों लिया जाता है? आप जब बैंक निफ्टी में कॉल ऑप्शन बाई करते हैं, प्राइस ऊपर जाएगा तो मुनाफा होगा, यही सोचकर करते हैं। प्राइस तो 40 पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है बैंक निफ्टी का इंडेक्स, लेकिन छियालीस चार सौ का कॉल 170 पॉइंट नेगेटिव, जो कल खरीद कर गया उसका 170 पॉइंट का लॉस चल रहा है। बात क्लियर हुई? अब देखिए, आप बोलेंगे कि ये हो सकता है कि जो पुट बायर गए हों, पुट बाई करके गए हों, उनको मुनाफा हो गया हो, आप ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है, बोलने की स्वतंत्रता है सर, बिल्कुल कह सकते हैं। तो मैं आपको बताऊं, 400 पॉइंट अप ट्रेंड में हम लोग गए तो पैंतालीस छह सौ का पुट भी देख लेते हैं, ऐसी बात नहीं है, दोनों तरफ से देख लेते हैं। ये देखिए 100 पॉइंट नेगेटिव, 25% इसकी वैल्यू डिक्रीज हो गई और 30% इसकी, सिक्स, ट्वेंटी सिक्स परसेंट ये और 30% ये। सोचिए दोनों तरफ से प्रीमियम्स इस डेढ़ सौ और सौ, ढाई सौ पॉइंट डिके हो गया। और ये ढाई सौ पॉइंट कौन देकर गया है? ऑप्शन बायर का लॉस है ये, ऑप्शन बायर लॉस करके गया। अच्छा अब एक बात बताइए, जब ऑप्शन बायर लॉस करता है तो कौन प्रॉफिट करता है? Option seller. ऑप्शन सेलर ये प्रॉफिट लेकर गया है और ऑप्शन बायर लॉस कर कर गया। हम लोगों ने एक पोजीशन लेकर गए थे हमारे ट्रेडर, पैंतालीस चार सौ का कॉल पुट सेल था और ऊपर से उसके हेजेस प्रॉपर तरीके से बाई थे, तो हम लोगों ने वो पोजीशन एक अच्छे खासे प्रॉफिट में अभी क्लोज किया। अब हम लोग दूसरे एक हैज में एंटर कर गए, उसका अपडेट आपको दिया जाएगा क्योंकि उसको रिवील नहीं किया जा सकता। जब हमारे ट्रेडर्स के पास कोई पोजीशन है, जब तक वो प्रॉफिट बुक नहीं कर लेते तो सभी लोगों को वो देना संभव नहीं, ठीक है। जब आप हमारी ट्रेडिंग कम्युनिटी के सदस्य होते हैं, लाइव क्लासेस कर रहे होते हैं, उसके बाद तब आप ज्वाइन करने के बाद वो सारी ट्रेड्स का आपके पास एसेस होता है, ठीक है। तो ये 250 पॉइंट कौन लेकर गया? ऑप्शन सेलर। जो कल चार चार सौ पॉइंट दूर के कॉल पुट बेच कर चले गए ऑप्शन सेलर, वो ये पैसा लेकर गए, ठीक है। अब आप लोगों के पास एक और तकलीफ आ जाती है सर, आप लोग कहते हैं चलिए मैं तो ऑप्शन सेल कर दूं, लेकिन ऑप्शन सेलिंग करने पर क्या हो रहा है, मेरा मार्जिन बहुत बड़ा जा रहा है। मार्जिन है ना, मार्जिन की बात होती है कि इसको अगर बाई किया जाए या सेल किया जाए तो सेल करने में मार्जिन बहुत जाता है। इस पे सेल पे क्लिक कीजिए तो रिक्वायर्ड मार्जिन कितना बता रहा है, छियासी हजार। इस पे सेल पे क्लिक करें तो रिक्वायर्ड मार्जिन कितना है, देखिए नवासी हजार। तो दोनों लॉट को सेल करने में मार्जिन कितना आ रहा है, अस्सी अस्सी एक सौ साठ, और लगभग लगभग एक सत्तर हजार के, एक लाख सत्तर हजार के ऊपर के रिक्वायर्ड मार्जिन है। तो एक लाख सत्तर हजार रुपए सभी ट्रेडर के पास होना इम्पॉसिबल बात है, हम लोग भी नहीं लगाते सर। जब आप कांटेक्ट करते हैं तो मैक्सिमम ट्रेडर्स का ये डाउट है कि ऑप्शन सेलिंग में इतना मार्जिन है, इतना फंड कहां से लाया जाए। तो मैं आपको एक बात बताऊं, ये बिल्कुल मिथ है कि इतना मार्जिन आपसे यूज हो रहा है। आपको पोजीशन में मार्जिन रिड्यूस करना आना चाहिए। मार्जिन रिड्यूस कैसे करते हैं मैं आपको बता दूं, दो मिनट का समय लूंगा, ठीक है, आसानी से समझ लीजिए कि जब भी कोई ऑप्शन, हालांकि करना नहीं है, ऑप्शन सेलिंग नेक्ड नहीं की जाती है, ऑप्शन बाइंग नेक्ड नहीं की जाती है।
इसको प्रॉपर हेज के साथ ट्रेड किया जाता है, ठीक है। प्रॉपर हेजिंग क्या होती है वो आप लोग क्लासेस में सीखते हैं। नीचे आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, आपको सारे कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएंगे, टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे ना, वहाँ पर डायरेक्ट आप मैसेज भी कर सकते हैं ज्वाइन करने के बाद, ठीक है। तो वहाँ से आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं, उसके बाद सीख सकते हैं। मैं आपको बताऊँ, अगर आपको कभी एक कॉल बेचना है, छियालीस चार सौ का कॉल सेल करना है, ठीक है, फोर्टी सिक्स फोर हंड्रेड का कॉल सेल करना है, जब आप छियालीस चार सौ का कॉल सेल करें तो मार्जिन, रिक्वायर्ड मार्जिन कितना आ रहा है? रिक्वायर्ड मार्जिन आपका नवासी हज़ार आ रहा है, ठीक है। अब ये नवासी हज़ार आपके पास फंड नहीं है तो आप क्या कीजिए, मार्जिन बेनिफिट के लिए कोई एक पाँच दस रुपए का कॉल सेल करने से पहले बाई कर लीजिए, सेल बाद में कीजिए, एक कॉल बाई कर लीजिए पाँच दस रुपए के ऑप्शंस का, ठीक है। इसी तरीके से पुट सेल करना है तो एक पुट बाई कर लीजिए, ठीक है। ये जब आप करेंगे तो आपको पता लगेगा कि ये कितना प्रॉफिटेबल आपके लिए हो जाएगा, कितना मार्जिन रिड्यूस होगा। मैं आपको करके दिखाऊं, ऑर्डर्स में आते हैं, ठीक है। ऑर्डर्स में जब आप आएंगे, ऑर्डर्स में आने के बाद यहाँ देखिए बास्केट का ऑप्शन मिल जाता है। अच्छा, ये धन का डीमेट है, ठीक है। धन का डीमेट जो है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसको आप ओपन कर लेंगे, यहाँ पर बास्केट ऑर्डर लग जाता है। आप बास्केट बनाइए, एग्जीक्यूट कर दीजिए, मैनुअली भी कर सकते हैं बाई सेल के बाद, ठीक है। और ये जितने मैं चार्ट्स अभी आपको मैं एक सेटअप बताऊंगा कि लॉन्ग करने के लिए इंस्टीट्यूशनल बाइंग का प्राइस कहाँ पर हम लोग कैच करते हैं, कैसे बाइंग करते हैं। जैसे हम लोगों ने एच डी एफ सी बैंक को तेरह सौ अस्सी के जब लो लगे वहीं पर कैच कर लिया, वहीं पर पकड़ लिया, वहीं पर बाइंग करने लगे थे चौदह सौ के आसपास से। क्यों बाइंग कर रहे थे? वो इंस्टीट्यूशनल बाइंग का जोन था, वहां से प्राइस लगभग लगभग साठ पैंसठ पॉइंट दे चुका है, ठीक है। इस तरीके की बाइंग जब आप करना सीख जाइएगा तब आपको समझ आएगा कि कैसे ये चीज़ें काम करती हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहेंगे तो वो जो एक इंस्टीट्यूशनल बाइंग के ऑर्डर्स कहां पर पड़े रहते हैं वो एक हैक होता है, उसको पहचानना, आइडेंटिफिकेशन, वो मैं आपको भी समझा दूंगा इसी वीडियो में, ठीक है। पहले एक बार मार्जिन को रिड्यूस करना सीख लेते हैं। देखिए यहां पर आइए और यहां पर मैं कोई ए बी सी डी कोई भी एक बास्केट बना दिया, ठीक है, बना दिया। बनाने के बाद इस तरीके से इसको रखा, इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको क्या करना था बताइए, छियालीस चार सौ का कॉल सेल करना था, छियालीस चार सौ का कॉल सेल करना था। ऐड कीजिए, सेल करना है ना, सेल कीजिए, मार्केट ऑर्डर, नॉर्मल ऑर्डर, ठीक है, नवासी हज़ार रुपया बता रहा है, सेल कर दीजिए। कितना मार्जिन यूज हो रहा है, फाइनल मार्जिन एटी नाइन थाउजेंड। मैंने क्या कहा, इसको जब सेल कीजिए तो इसके पहले एक बाई कर लीजिए कोई कॉल ऑप्शन जिसका प्रीमियम पाँच दस रुपए चल रहा हो। तो अगर हम लोग अड़तालीस हज़ार या सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का कोई एक कॉल ऑप्शन बाई कर लें, जो लगभग लगभग प्रीमियम वही होगा पाँच दस रुपए के आसपास, सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का तो सर बहुत मार्जिन है अभी, ठीक है। तो हम लोग फोर्टी नाइन थाउजेंड की तरफ चलते हैं, फोर्टी नाइन थाउजेंड की कॉल की तरफ चलते हैं, पंद्रह रुपए, ठीक है। पंद्रह रुपए का एक प्रीमियम आप बाई कर लीजिए, तो ये आपका मार्जिन कितना आ जाएगा रिड्यूस होकर, पता है, देखिए पचपन हज़ार। ठीक है, हेज का बेनिफिट कितना मिल गया, चौंतीस हज़ार रुपए आपके बच गए, है ना। अच्छा, आप और रिड्यूस करना चाहते हैं तो मैं बोलूंगा पंद्रह रुपए का मार्जिन बाई किया है ना, पंद्रह की जगह आप बीस रुपए का मार्जिन बाई कर लीजिए। जैसे अड़तालीस पाँच सौ को या अड़तालीस छह सौ को बाई कर लिया जाए, अड़तालीस पाँच सौ की कॉल को बाई कर लीजिए, ठीक है, यहाँ पर पच्चीस रुपए का मार्जिन देना पड़ रहा है, सैंतालीस हज़ार, ठीक है। इस तरीके से मार्जिन रिड्यूस किए जा सकते हैं। आप इतना पैसा दे रहे हैं, मैं आपको बताऊं, जब आप क्लासेस में आएंगे तो यही मार्जिन जो फाइनल मार्जिन अभी आपको छियालीस सैंतालीस हज़ार यूज हो रहा है, इसी ट्रेड को मैं तीस हज़ार में एग्जीक्यूट कराऊंगा, पच्चीस हज़ार में एग्जीक्यूट कराऊंगा। वो सारे हैक जो हैं वो आपको क्लासेस में सिखाए जाते हैं। क्लासेस में हम लोग कैसे, अब बोथ साइड दूसरी तरफ से भी अगर सेल कर देंगे ना तो ये मार्जिन बढ़कर मैक्सिमम कितना हो पाएगा, नब्बे हज़ार के आसपास। कैसे, देखिए आप जैसे पैंतालीस छः सौ को भी सेल करना चाहते हैं, इसी के साथ सेल कीजिए, पुट को सेल करना है, ठीक है, इसको शॉर्ट कीजिए, तीन सौ चालीस रुपये का प्रीमियम सेल किया, एक लाख तीन हज़ार। अब मैंने क्या कहा, उधर भी एक बाई कर लीजिए कोई पुट साइड भी स्ट्राइक प्राइस जिसका प्रीमियम चल रहा हो बीस पच्चीस रुपए के आसपास, दस पंद्रह बीस रुपए, ठीक है, इस रुपए इस तरीके के प्रीमियम बीस रुपए चल रहा है, बाई कर लीजिए। ये देखिए फाइनल मार्जिन कितना, सैंतीस सत्तर हजार। तो कॉल और पुट दोनों सेल कर लिया, टोटल मार्जिन हमारा आ रहा था एक लाख सत्तर हजार के ऊपर, और अब जब उनको बाई करने के बाद सेल किया है तब पता लगा कि फाइनल मार्जिन कितना है, सत्तर हजार, मतलब एक लॉट सेल हुआ है पैंतीस हजार में, दूसरा पैंतीस हजार में। इस तरीके से कई सारे तरीके हैं अपने मार्जिन को कम करने का, ठीक है, मार्जिन बेनिफिट ले लिया जा सकता है, आप लोग उसको यूज कर सकते हैं। ये डीमैट अगर ओपन करना चाहते हैं, यहाँ से एक साथ सारे ऑर्डर्स एग्जीक्यूट हो जाएंगे। अगर ओपन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपके पास लिंक मिल जाएगा धन के डीमैट का, उससे ओपन कर लीजिए, ठीक है। चलिए अब हम लोग चलते हैं जो चीज़ें हम लोग सीखने के लिए आए हैं। मैंने आपको एक थ्योरी क्लियर कर दी कि हेजिंग कैसे आपके लिए प्रॉफिटेबिलिटी लाती है। देखिए ये कितना प्रीमियम अभी है, देखिए एक सौ अस्सी और नब्बे इतना टोटल आपको प्रीमियम यहाँ पर डिके दिख रहा है। अभी मार्केट क्लोज होने दीजिए और इसी रेंज में होने दीजिए, आप इस पर नजर रखिएगा। अगर बाजार छियालीस हजार के पास बना रहा और क्लोज कर गया, ये प्रीमियम और रिड्यूस हो जाएंगे। कल जब ओपन होगा अगर छियालीस हजार के आसपास तो ये प्रीमियम दो सौ ढाई ढाई सौ पॉइंट गिर जाएंगे। अच्छा, सात जनवरी तक बाजार पैंतालीस छह सौ और छियालीस चार सौ की रेंज में रहा, दोनों जीरो हो जाएंगे। यही हम लोग कमाते हैं सर। आप लोग जो कहते हैं ना मुंगेरी लाल के सपने कि एक दिन में अपना कैपिटल डबल कर लेंगे, फोर्टी फिफ्टी परसेंट गेन करेंगे ऑप्शन बाइंग में, होता है क्या? होलसम गेम है ट्रेडिंग, एक अर्न करेगा तो दूसरा लॉस करेगा, ठीक है। तो ऑप्शन बायर तो प्रोबेबिलिटी ही एट्टी परसेंट उसके लॉस की है, और सेलिंग आपको आता नहीं है ढंग से। हेजिंग करना सीखिए, जब तक हेजिंग नहीं करिएगा इसी तरीके से तकलीफ में रहिएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं प्राइस पर। देखिए कोई भी प्राइस में हमको बाइंग करने का मौका मिलता है। बाइंग करने का मौका, जैसे आज बजट सेशन था तो फाइनेंस सेक्टर को लेकर और पीएसयू बैंक्स को लेकर कुछ पॉजिटिविटी हमको देखने को मिली, कुछ सकारात्मक खबरें, और फाइनेंस सेक्टर वैसे ही बुलिश एक सेक्टर है तो वहां पर खरीदारी के लिए हम लोग प्लान करते हैं, है ना। तो जहां भी आपकी एक प्लानिंग हो कि मुझे यहां पर बाइंग करनी है, खरीदारी करनी है, ठीक है। अब जब वहां पर बाइंग करने का सोच रहे हो ठीक है, कि यहाँ पर मुझे खरीदारी करनी है, बाइंग करनी है, और प्राइस जैसे H D F C bank trade कर रहा था 1700 पर, और आपको लग रहा था कि यहाँ पर एक अच्छी बाइंग बनेगी, H D F C bank एक अच्छा स्टॉक है, मैं भी खरीदना चाह रहा हूँ, कैसे खरीदूं बताइए, ये आप पूछते हैं। तो मैं कहूँगा अभी रुक जाइए, इंस्टीट्यूशनल बायर जहाँ पर अपने ऑर्डर लगाकर बैठे हैं वहाँ खरीदारी कीजिएगा। मैंने क्या बोला, अभी रुक जाइए, इंस्टीट्यूशनल बायर जहाँ पर अपने ऑर्डर्स लगाकर बैठे हैं वहाँ खरीदारी कीजिएगा, ठीक है। अच्छा, इंस्टीट्यूशनल ऑर्डर्स कहाँ पर किस प्राइस पर अपने ऑर्डर लगाकर बैठे ये हमको कैसे पता लगेगा? इसका एक तरीका है। इसका तरीका होता है, हम लोग इंट्राडे में वी वैप को यूज करते हैं। वी वैप को आप मैक्सिमम ट्रेडर यूज करते हैं ना। अच्छा, वी वैप के लिए एक इंडिविजुअल आपको एक वीडियो चाहिए हो, एक सेशन चाहिए हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वी वैप को आप लोग यूज तो करते हैं, ठीक है, लेकिन मैंने देखा कोई भी वी वैप पर प्रॉफिटेबिलिटी नहीं ला पाता है। क्यों? ट्रेड करने का तरीका बहुत अलग है, है ना। आप जो ट्रेड कर रहे हैं वी वैप को जिस तरीके से, वी वैप क्या है? वॉल्यूम वेटेज एवरेज प्राइस, कि वॉल्यूम को एक भार देकर फिर उससे प्राइस का औसत निकालना, ये वी वैप का यूज है। एक अच्छा कॉन्सेप्ट है ट्रेड करने के लिए, लेकिन how to implement, उसको यूज कैसे किया जाए, उस पर ट्रेड एग्जीक्यूशन कैसे होंगे, किस प्राइस पर बाइंग की जाए, ये आप लोग नहीं जानते, इस वजह से आप लॉस कर रहे हैं। बार बार ट्रैपिंग होती है आपकी वी वैप से, ठीक है। तो वो मैं आपको बताऊंगा। वी वैप बेसिकली इंट्राडे के लिए यूज करते हैं। अच्छा, वी वैप को जब हम लोग पोजिशनल ट्रेड करें, ठीक है, यही वी वैप जब पोजिशनल में आता है तो इंस्टीट्यूशनल बायर्स के ऑर्डर बता देता है। सोचिए, वॉल्यूम को आधार बनाकर किसी भाव का औसत निकाला जाए, वॉल्यूम खरीदारी कितनी हुई, 400 करोड़ से हुई, 500 करोड़ से हुई, 1000 करोड़ से हुई, तो जितने से खरीदारी हो रहा है, बाइंग कितने से हो रहा है, बिकवाली सेलिंग कितने से हो रहा है, उस वॉल्यूम को आधार बनाया और उसको आधार बनाकर फिर प्राइस का औसत निकाल रहे हैं। ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। और जब आप इसको पोजिशनली यूज करते हैं तो हमको पता लगता है कि इंस्टीट्यूशनल बाइंग कहां पड़ी। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे क्या जानना है कि एक तो एवरेज हम लोग जानते हैं, एवरेज तो आप सभी लोग जानते हैं ना, एवरेज कैसे यूज करते हैं सभी लोग जानते हैं, ठीक है। यहां से यहां तक कितना औसत आया आप अब लोग निकाल लेंगे। मैं पूछूं यहां से यहां तक एवरेज क्या ट्रेड करा है, आप सब लोग निकाल लेंगे, है ना। अब मैं आपसे पूछूं कि वॉल्यूम के आधार पर कि कितना पैसा बाजार में आया है एक पर्टिकुलर स्टॉक में या फ्यूचर्स में, जो भी आप प्राइस देख रहे हो, इंडेक्स को देखें या ऑप्शंस को देखें, जो भी आप देखें, तो उस पैसे के आधार पर अगर आप प्रेडिक्ट कर पाएं कि क्या भाव होना चाहिए, है ना, उसको हम कहते हैं एंकर वीवैप। क्या कहते हैं? एंकर्ड वीवैप, ठीक है। एंकर वीवैप को कैसे यूज करते हैं समझिए।
प्राइस में सबसे पहले हमको एक लो देखना है। क्या देखना है? लो देखना है, ठीक है। हमने लो देख लिया। लो देखने के बाद प्राइस में क्या करना है, हम लोग यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम पर चलें तो बेहतर होगा, हम लोग और अच्छे से देख पाएंगे। देखिए यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब आप किसी भी प्राइस को प्रेडिक्ट करने जा रहे हैं, किसी भी प्राइस को प्रेडिक्ट करने जा रहे हैं और एंकर वीवैप का यूज करेंगे, तो उसकी एक पहली बात तो यही ध्यान रखिए कि एंकर वीवैप इंस्टीट्यूशनल बायर का जोन है। वहां पर institutions, mutual funds, banks, LIC, ये सारे हेज फंड्स कह देते हैं अपने लोगों से, मैनेजमेंट से कि एंकर वीवैप पर प्राइस आ जाए तो खरीदारी कर लीजिएगा इस पर्टिकुलर स्टॉक में, बोल कर रखते हैं, पहले से पेंडिंग ऑर्डर पड़े रहते हैं एंकर वीवैप के प्राइस पे, ठीक है। क्यों? वो वॉल्यूम को आधार बनाकर औसत भाव बता रहा है। तो हमको सबसे पहले फाइंड आउट करना होता है एक लो। लो फाइंड आउट किया तो उस लो की डेट को मेंशन कीजिए। जैसे यहां पर मैं ये लो देख पा रहा हूं, लो ये देख पा रहा हूं, ठीक है। जब आप ये लो देख रहे हैं, मैं आपको समझाता हूं अच्छे से। ये लो आप जब देख रहे हैं तो मैं आपसे पूछूं, बताइए कि यहां पर ये कब लो लगे, ठीक है। तो आप बोलेंगे, ये देखिए नीचे डेट लिखकर आता है। जब मैं कर्सर लेकर गया तो नीचे देखिए ये चार्ट आईक्यू का चार्ट है। ये देखिए ट्रेडिंग व्यू के चार्ट में एंकर वीवैप का इतना बेहतर आप यूज नहीं कर पाएंगे, चार्ट आईक्यू के चार्ट में कर पाएंगे। हम लोग दो चार्ट बेसिकली यूज करते हैं। जब ट्रेंड को ट्रेड करना है तो ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है, जब इंडिविजुअल एक एक कैंडल को अलग अलग देखना हो, ठीक है, तो कौन सा चार्ट यूज करते हैं, तब चार्ट आईक्यू का चार्ट यूज करते हैं। यहां पर अगर आप गौर करें तो हम लोग इंडिविजुअल एक एक कैंडल को अलग अलग देख पाते हैं, हर एक lower wick, upper wick, body size के साथ, ठीक है। इंडिविजुअल कैंडल स्टिक्स को एनालाइज करने के लिए, चार्ट को और विस्तार पूर्वक पढ़ने के लिए हम लोग चार्ट आईक्यू का चार्ट यूज करते हैं। ये दोनों चार्ट आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट। कई लोगों को मैंने देखा ट्रेडिंग व्यू के सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, चार्ट आईक्यू के सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं और अलग अलग ले रहे हैं। तो ये दोनों आपके लिए चार्ट्स फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध हैं धन पर। धन को जो मैंने आपको बताया ना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है इसका, आप ओपन कर लीजिए। चार्ट आईक्यू और ट्रेडिंग व्यू दोनों चार्ट्स आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा किसी को नहीं देना, ऐसे ही यूज कीजिए मुफ्त में, ठीक है, कोई पैसा नहीं देना इसके लिए। तो ये कौन सा चार्ट है? चार्ट आईक्यू के चार्ट पर यूज करेंगे, ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पर नहीं। ध्यान रखिए, यहाँ पर देखिए चार्ट आईक्यू के चार्ट पर है, यहाँ पर क्लिक करेंगे डायरेक्टली ट्रेड कर सकते हैं ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पर। यहाँ पर क्लिक कीजिए तो ट्रेडिंग व्यू का चार्ट आपको दिख जाएगा, है ना, इस तरीके से। चलिए, तो मैंने क्या कहा, जब आप कर्सर लाइएगा एक लो के पास तो आपको पता लगेगा क्या कि कब ये प्राइस यहां पर आया। तो मैं क्या बोलता हूं कि जब फर्स्ट टाइम आया हो, जैसे यहां पर पहली बार नहीं आया, इसके पहले ये लो यहां पर लगे, देख पा रहे हैं ये, तो ये कब लो लगे हैं देखिए, तो आप बोलेंगे ये लो लगे हैं, देखिए नीचे तारीख लिख कर आ रहा है, यहां पर देखेंगे, यहां पर नजर रखिएगा, जब मैं कर्सर ले जा रहा हूं तो देखिए तारीख लिख कर आ रहा है, देखिए ये डेट लिखा हुआ है, देख पा रहे हैं, तीन छह दो हजार बाईस। डेट को याद कर लीजिए, डेट को याद कर लिया, तीन छह दो हजार बाईस। अब यहां पर आ जाइए स्टडीज में, बहुत ध्यान से सुनिएगा, यहां पर सर्च कीजिए A N C H O R, ये देखिए एंकर वीवैप आपको मिल गया, ठीक है। इस तरीके से आपने इसको यूज किया, स्टडीज में आए, यहाँ पर इस तरीके से। अब देखिए आपको सारे डाटा यहाँ पर फिल करना है, सारा डेटा आपको फिल करना है, ठीक है। अभी आपने क्या डेट यहाँ पर देखी थी बताइए, यहाँ पर देखी थी तीन छह दो हज़ार बाईस, देखा था कि नहीं देखा था? इसको हम बदल सकते हैं, जैसे चाहें वैसे यूज कर सकते हैं। टाइम डेट सब कुछ यहाँ पर फिल कर दीजिए, ये आपको औसत निकाल कर दे देगा उस प्राइस का, ए वी वेब एक एवरेज निकाल कर दे देगा अभी क्या चल रहा है, अभी तक जितने वॉल्यूम आए होंगे, जितनी खरीदारी बिकवाली हुई होगी बाजार में, सभी को मेंशन करके बता देगा। तो डेट क्या है, डेट देखिए, फॉर्मेशन देख लीजिए, D D M Y, date पहले लिखना है, फिर मंथ और फिर ईयर। तो तीन छः दो हज़ार बाईस, दोबारा से देखिए, बिल्कुल गलती नहीं होनी चाहिए, तीन छः दो हज़ार बाईस, ठीक है। इस तरीके से आइए, यहाँ पर आ जाइए और यहाँ पर देखिए सबसे पहले जीरो तीन, जीरो छः और दो हज़ार बाईस, ठीक है। ये देखिए लगा दिया। एंकर टाइम, अगर आप टाइम फिल करना चाहें तो मैं अब लगा देता हूं बारह बारह बारह, क्योंकि वीकली टाइम फ्रेम हम लोग देख रहे हैं, है ना। इस तरीके से मेंशन किया। फील्ड, फील्ड को क्लोज ही रखना है, इसको भी बदलना नहीं, बिल्कुल नहीं बदलना है, ठीक है, बिल्कुल चेंज नहीं करना। डन कर दीजिए इसको, ठीक है। एक सेकंड रुकिए, अच्छा यहाँ पे तकलीफ हुई, इसको हटा देते हैं, ठीक है, अब ठीक है, क्योंकि वीकली टाइम फ्रेम हम लोगों ने लिया है। टाइम की वैल्यू कब आती है, जब आप आवरली टाइम फ्रेम को ट्रेड कर रहे हो, तब आपके लिए टाइम महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। अब आप अगर गौर करें तो ये आपके पास एक एवरेज यहां से, यहां से लगकर आया, ठीक है। इसको हमको क्या करना है, यहां से लगाना है। अब ये देखिए यहां से इसको उठाइए और ये ब्लू जो एक आपको हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रही है उसको यहां पर रख दीजिए। ये प्राइस है एचडीएफसी बैंक का एंकर का प्राइस 2022 में जो खरीदारी हुई और तब से अभी तक जो खरीदारी हुई उसका औसत भाव क्या है, 1560 रुपया। अभी कहां ट्रेड कर रहा है, 1460 पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अब अगर आप लोग पोजिशनल एचडीएफसी बैंक में बाइंग करना चाहते हैं, पोजिशनल समझ गए ना कि लंबे दौर के लिए 10 12 15 साल के लिए बाइंग करना चाहते हैं, तो जब भी प्राइस लौट कर 3 साल या 5 साल के लिए बाइंग करना चाहते हैं, जब भी प्राइस लौट कर एंकर के ऊपर आएगा तब आप बाइंग कीजिए, ठीक है। अच्छा, आप लोग बोलेंगे क्या इतना ही देखा जा सकता है? नहीं, इसका लॉन्ग टर्म एवरेज अगर आप देखना चाहें कि जो लो लग गए थे अब आपको क्लियर होगा। ये तो वो हुआ कि जब आपने पिछले 2 महीने के एंकर से एक वीवैप से प्राइस निकाल लिया। मैं बोलूं कि यहां पर आप एक चीज को चेक कीजिए कि जो बाइंग कोविड के समय उठी उसका औसत क्या है, तो इस ब्लू लाइन को उठाकर यहां पर रख दीजिए। अब देखिए अब आपको इसका रियल प्राइस पता लगता है, ठीक है। लो देखना होता है, मैंने बताया ना यहां पर लास्ट लो क्या था, ये ये कंसोलिडेशन जोन का ये प्राइस था, तो इस कंसोलिडेशन जोन से जो बाइंग उठेगी वो 1560 के ऊपर है। लेकिन जो बायर ने खरीदारी की, जो पैसा लगाया कोविड के समय जो लो लग गए, वहां पर जिन बायर्स ने पैसा लगाया उनका एवरेज प्राइस क्या है, पंद्रह चौदह सौ बीस रुपए, चौदह सौ बीस रुपए। मैंने आपको क्या बोला कि हम लोग प्राइस अब 1400 के पास आ रहा था, वहां से खरीदारी कर रहे थे, ठीक है। अच्छा एक बात समझिए, एंकर के पास प्राइस आ जाए, एंकर के पास जब जब प्राइस आएगा, एक बार की बात नहीं करता हूं, जब जब एंकर के प्राइस पास प्राइस आएगा खरीदारी वहीं से उठेगी। यहां से प्राइस उठा, दोबारा यहीं से उठा, तीसरी बार यहीं से उठा, चौथी बार इसके पास आके रिवर्स हो गया, पांचवी बार फिर यहीं से। एंकर के नीचे प्राइस का आना मुश्किल ही नामुमकिन होता है सर, और अगर आ गया तो वो इतना डिस्काउंटेड प्राइस है कि आप यकीन नहीं कर सकते। एक बार एंकर के नीचे प्राइस आने के बाद लौट कर दोबारा एंकर के ऊपर आता है, आप समझ लीजिए कि बहुत बड़े प्रॉफिट्स के साथ आप उस ट्रेड को क्लोज करेंगे। बस एंट्री कर लीजिए, बस एंट्री कीजिए, बहुत बड़े प्रॉफिट्स के साथ उस ट्रेड को क्लोज कीजिएगा, ठीक है। ये तरीका है। इस तरीके से जब आप खरीदारी करेंगे तो आपको पता लगेगा कि हाँ बाइंग क्या होती है। चलिए एक और हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं। अभी एक रिसेंटली एक बड़ा डाउनफॉल देखने को मिला, इंडस टावर में लोग बाइंग करना चाह रहे थे और इंडस टावर की बाइंग जहां से हुई है वो प्राइस अगर आप लोग देखें, गौर करें, ठीक है। यहां पर मैं चार्ट को प्लान करूं, देखिए ये इंडस टावर है। मैंने क्या कहा, सबसे पहले एक लोएस्ट पॉइंट देखिए, ये देखिए, कुछ भी आपको नहीं करना होता है सर। मैंने क्या बताया, एक बार प्राइस लॉट के ऊपर अवर आया, ये बाइंग उठी कहां से है बताइए, ये बाइंग उठी कहां से है, देखिए अब यहीं से बाइंग उठ रही है कि नहीं उठ रही। मैंने कहा एक बार आने के बाद दोबारा ऊपर पहुंचे, अब ये प्राइस यहां से बाइंग उठा के दोबारा हाई की तरफ बढ़ने को तैयार है। तीसरा एक और एग्जाम्पल, आपको ये खरीदारी के लिए राय है सारी, ठीक है। ये अपने पास रखिए स्टॉक्स को, आप देखिए क्या होता है इंट्राडे में इसको कैसे यूज करते हैं, इसके लिए बिल्कुल एक अलग सेशन मुझे करना होगा, ठीक है, एक बिल्कुल अलग सेशन, ठीक है, तब हम लोग समझ पाएंगे इंट्राडे में कैसे इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। देखिए ये, अब मुझे क्या करना है, जो इतनी बड़ी रैली लेकर आए थे इस बाजार में, ये बायर्स, इनका एवरेज प्राइस, तो ये अपने औसत से नीचे ट्रेड कर रहा है, कौन सा, जील, ठीक है। तो जील में अगली खरीदारी कब बनेगी, जब प्राइस एंकर के ऊपर ट्रेड करे, उसके पहले बनेगी ही नहीं, ठीक है। एंकर के ऊपर ट्रेड करे और स्विंग हाई के ऊपर निकले 300 के ऊपर, तब हम कहीं बाइंग प्लान करेंगे, उसके पहले कोई बाइंग नहीं कर, प्लान करेंगे। अच्छा कोई पूछे शॉर्ट टर्म में क्या करें, तो शॉर्ट टर्म में मैं बोलता हूं प्राइस को नियर बाई से लगा लीजिए। नियर बाई से लगाना समझ गए ना कि नियर बाई जो लो लगे हैं, आप जिस लो से औसत चाहें वहां से प्लॉट कर सकते हैं, यहां से लगाइए, ये देखिए, तो देखिए एवरेज लगभग लगभग सेम आएंगे, कुछ बदलने वाला नहीं है। जब तक प्राइस इसके ऊपर रहा तब तक प्राइस बचा रहा, जिस दिन इसके नीचे आया तो देखिए शॉर्ट सेलिंग कितना फास्ट होता है, ठीक है। आप इसको जैसे यूज करना चाहें, अभी मैं आपको एक रफली फिगर बता रहा हूं इसका, ठीक है। एचडीएफसी बैंक यहीं से बाइंग उठा रहा है, आप अगर पाएंगे तो जितने स्टॉक्स हम लोग खरीदारी करते हैं, बाइंग पीएसयू बैंक की खरीदारी की बाइंग की है, ठीक है, तो पीएसयू बैंक बीस में अब हम लोग बाइंग प्लान कर रहे हैं। कई सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जहां पर हम लोग बाइंग प्लान कर रहे हैं, तो उन सारे एंकर प्राइस को याद रखिए, पीएनबी का एंकर याद रखिए, आईडीएफसी फर्स्ट का एंकर याद रखिए। कोई भी मार्केट में डिप मिलेगा, प्राइस एंकर के पास आएगा, वो आपके लिए सबसे बेस्ट एंट्री प्राइस होता है, खरीदारी उससे बेहतर नहीं हो सकती, ठीक है। अच्छा, इस पूरे सेशन में जो डाउट रह गया वो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आप अगर हमसे जुड़ना चाहें तो जो डिस्क्रिप्शन में आपके पास टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक है, वहां से जुड़ सकते हैं। इस डीमेट को ओपन करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में ही आपको धन के डीमेट का लिंक भी मिल जाएगा। चलिए, धन्यवाद।